वो बाहें फैलाकर उनका जो है स्वागत करने के लिए तैयार रहती हाँ और इतना उनके अंदर जज्बा है, भाई को जब से बूलगढ़ी प्रकरण हुआ और वो Hathras में आए, इतनी उन्होंने लड़ाई देखी कि भाई हमारा रोडों पे लाठी खा रहा है।
अच्छा।
तो महिलाएँ उनको लेकर, महिलाओं के साथ युवा सभी उनकी बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है और जब हम प्रचार के लिए भी निकलते हैं ना तो लोग हमें आज तो आजकल आप न्यूज़ देख रहे होंगे बीजेपी वालों को कैसे लोग लठ मार मार के भगा रहे हैं, हमें लोग कुर्सी पे बिठा बिठा कर चाय पिलाते हैं।
हम अभी आपके Hathras में ही रहेंगे और हमें ग्राउंड पे भी चेक करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं अभी आपको ग्राउंड पे ले चलूँगी, महिलाएँ या आपका इंतज़ार कर रही हैं, बेताब है आपसे बात करने के लिए।
अच्छा। जो भीम आर्मी है उसका एक अलग पार्ट है, राजनीतिक दल का एक अलग पार्ट है, तो कहीं ना कहीं ऐसा सुनने में आ रहा है कि भीम आर्मी जो है वो आर्य समाज पार्टी को सपोर्ट नहीं करेगी।
दोनों एक ही चीज़ है। हमारी आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी के बिना थोड़ी नहीं चल जाएगी। भाई पहले माँ तो भीम आर्मी है, भीम आर्मी ने तो पैदा किया है आज़ाद समाज पार्टी को।
युवा आज का जानता है कि दूसरा कोई नेता ही नहीं है जो बीजेपी को जवाब दे सके।
उनके संघर्ष को जनता भुला नहीं सकती। सारे जितने भी पार्टियों के लीडर हैं सब चुनाव के बाद बिल में दुबक जाते हैं, लेकिन हमारा नेता हमेशा संघर्ष करता है, रोड पर रहता है। हम तो पूरे जनपद में सभी जातियों के बीच में जा रहे हैं, हमें सभी लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है और विशेषकर दिवाकर समाज से हैं।
अच्छा
हमें दिवाकर समाज का तो ये मान के चलिए कि हमें हंड्रेड परसेंट मिल रहा है कि हम Hathras जिले की तीनों सीटें बहुत बड़े बड़े मार्जिन से जीतने वाले हैं।
अच्छा,
क्यों कि देखिए कोई भी नेता आपने देखा होगा
क्या क्या वो जो Hathras का जो बुलगड़ी कांड हुआ वो एक बड़ा मुद्दा बनेगा यहाँ पर?
क्यों नहीं बनेगा।
मैडम सबसे पहले आपका नाम और आप संगठन में या आप पार्टी में किस पद पे काम करती हैं?
मेरा नाम सुषमा सिंह है, मैं राजनीतिक पार्टी में हूँ, आज़ाद समाज पार्टी काशीराम की जिला प्रभारी हूँ Hathras.
आपका महिला विंग्स है, वहाँ पर आप गई होंगी अपने क्षेत्र में, तो किस तरह का रिस्पांस मिल पा रहा है अभी?
महिला विंग का बहुत अच्छा रिस्पांस है और आप अगर चलेंगे तो मैं आपको महिलाओं के पास भी ले चलूँगी। हमारी जो महिलाएँ हैं वो कितनी फ़ैन फॉलोइंग है चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर, वो बाहें फैलाकर उनका जो है स्वागत करने के लिए तैयार रहती हाँ और इतना उनके अंदर जज्बा है, भाई को जब से बूलगढ़ी प्रकरण हुआ और वो Hathras में आए, इतनी उन्होंने लड़ाई देखी कि भाई हमारा रोडों पे लाठी खा रहा है, लड़ रहा है हर जगह, अलीगढ़ हो कहीं भी हो, उन्नाव हो, हर जगह चंद्रशेखर जी आज़ाद जात, आज़ाद जी जाते हैं।
अच्छा।
तो महिलाएं उनको लेकर, महिलाओं के साथ युवा सभी उनकी बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। और जब हम प्रचार के लिए भी निकलते हैं ना तो लोग हमें आज तो आजकल आप न्यूज़ देख रहे होंगे बीजेपी वालों को कैसे लोग लठ मार मार के भगा रहे हैं, हमें लोग कुर्सी पे बिठा बिठा कर चाय पिलाते हैं। और भाई चंद्रशेखर के जब उन्हें पता चलता है कि भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी के लोग हैं तो वो हमें सम्मान देते हैं, हमें बिठाते हैं और हमें प्यार देते हैं।
किस किस तरह से समर्थन आपको मिल पा रहा है महिलाओं की तरफ से?
महिलाओं की तरफ से जो देखिए जो आ, सरकारी जॉब में हैं वो अंदरूनी हमारे साथ हैं, वो खुलकर नहीं आ सकती हैं क्योंकि ये मनुवादियों की गवर्नमेंट है, ये मनुवादियों की सरकार है, तो ये खुल के उनके लिए नौकरी के लिए प्रॉब्लम हो जाए तो वो इंटरनली हमें सपोर्ट करती हैं, जो सरकारी उसकी महिलाएं हैं।
अंदरूनी
बाकी जो होम हाउस वाइफ हैं और भी जो छोटे मोटे जॉब में हैं, वो लेडीज़ हमें पूरा समर्थन देते हैं। हम टाइम टू टाइम, आप मेरा फेसबुक चेक करिए, आप चाहे मझोला गांव हो, चाहे आपका सूरजपुर गांव हो, चाहे आपका जसराना हो, मतलब Hathras में मैं मीटिंग करती हूँ।
लेकिन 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 मैं आपको रोकूंगा अभी। आप जो कह रही है ना, हम अभी आपके हाथ में ही रहेंगे और हमें ग्राउंड पे भी चेक करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं अभी आपको ग्राउंड पे ले चलूंगी। महिलाएं या आपका इंतजार कर रही हैं, बेताब है आपसे बात करने के लिए।
अच्छा, <laughs> अरे ज़रूर हम उनके बीच पहुंचेंगे।
मेरा नाम तिलक सिंह निगम है और मैं भीम आर्मी का अलीगढ़ मंडल कोषाध्यक्ष हूँ। जी।
सर, आपसे मेरा सवाल ये रहेगा कि कुछ इस तरह की भ्रांतियां भी हैं कि जो भीम आर्मी है उसका एक अलग पार्ट है, राजनीतिक दल का एक अलग पार्ट है, तो कहीं ना कहीं ऐसा सुनने में आ रहा है कि भीम आर्मी जो है वो आर्य समाज पार्टी को सपोर्ट नहीं करेगी। तो इसमें आपके क्षेत्र में अगर बात Hathras की करें तो कितनी सच्चाई है जो आपने ज़मीन पर जाके देखा, वो बताइए।
देखिए, भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी एक आज़ाद समाज पार्टी एक राजनीतिक पार्टी है और भीम आर्मी एक संगठन है। जैसे कि आरएसएस एक संगठन है, उसी तरीके से भीम आर्मी एक संगठन है। आरएसएस बीजेपी को चुनाव लड़ाती है और भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी को चुनाव लड़ाती है। दोनों एक ही चीज़ है। हमारी आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी के बिना थोड़ी नहीं चल जाएगी। भाई, पहले माँ तो भीम आर्मी है, भीम आर्मी ने तो पैदा किया है आज़ाद समाज पार्टी को, तो दोनों एक ही चीज़ है, ऐसी बात नहीं। और हम कंधे से कंधा मिलाकर आज़ाद समाज पार्टी के लोगों का साथ दे रहे हैं, भीम आर्मी के लोग सभी साथ दे रहे हैं। गली गली गांव गांव जाके, घर घर डोर टू डोर जाके हम उनको समझाने का कार्य करेंगे। ऐसी बात नहीं, आज़ाद समाज पार्टी को हम सत्ता में, संसद में पहुंचा के रहेंगे।
मैनिफेस्टो से अलग और क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों के सामने लेके आ रहे हैं?
देखिए, हम लोग ज़मीनी स्तर से काम करने वाले हैं और पाँच साल हो गए हमें भीम आर्मी संगठन में काम करते करते। हमें देखिए, शिक्षा, सुरक्षा और व्यवस्था, शिक्षा, सुरक्षा और स्वास्थ्य यानी स्वास्थ्य, हमें तीनों मुद्दे हम साथ लेके चल रहे हैं, क्योंकि हमें सबसे पहले शिक्षा का सिस्टम बनाना है। हमें शिक्षा, हमने हमारे लोगों को शिक्षा मिलेगी तो हम आगे बढ़ेंगे। अच्छा, सुरक्षा, हमारे बहन बेटियों का बलात्कार जगह जगह होता है, उत्पीड़न होता है, उसके लिए भीम आर्मी काम करती है। स्वास्थ्य के लिए हमारे हॉस्पिटल खुले हुए हैं, लेकिन हॉस्पिटलों में स्वास्थ्य ठीक, स्वास्थ्य की व्यवस्था अच्छी नहीं है, यानी कि कहीं जाते हैं वो तुरंत उसको अलीगढ़, आगरा, आगरा के लिए रेफर कर देते हैं। इसलिए हमारी जो आज़ाद समाज पार्टी है, भीम आर्मी है, वो क्या नाम है, ज़्यादातर इन चीज़ों पे, मुद्दों पर लड़ेगी।
चलिए सर, ठीक है। मंडल स्तर से भी कुछ लोग हमारे साथ में यहाँ पर मौजूद हैं। तो सर, सबसे पहले तो आपका परिचय मैं जानना चाहूँगा।
प्रकाश चंद गौतम है मेरा नाम और भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी माननीय विनय रतन सिंह जी ने जिम्मेदारी दी है मंडल अध्यक्ष की अलीगढ़ के।
मंडल अध्यक्ष हैं आप अलीगढ़, तो कितने जिले आएंगे आपके उसमें जिम्मेवारी में?
चार जिले आते हैं, एटा, कासगंज, Hathras और अलीगढ़।
अच्छा, अब तक आप लोग गए होंगे तो जनता से क्या रिपोर्ट कार्ड मिल पा रहा है वो बताइए आप।
देखो, जनता ये सोच रही है कि दूसरी कोई पार्टी नहीं है, जो अभी आपने देखा था कोरोना के समय पे मोटरसाइकिल वालों का, जिनकी जेब में पैसा नहीं है, जिनके खाने के लिए परेशान हैं, उन लोगों की जेब में से पैसे निकलवाने का हज़ार, दो हज़ार का चालान काट के निकलवाने के लिए पुलिस प्रशासन ने जबर, जबरजन, जबरन किया। उन पे तमाम ऐसे कानून बना दिए कि सरकार एक भी कोई, चाहे वो बैंक कर्मी सही, चाहे वो पुलिसकर्मी सही, चाहे वो चिकित्सा कर्मी सही, इतना परेशान किया गया है सरकार में तो दूसरा कोई नेता नहीं निकल के आया इनके विरोध में। लेकिन भीम आर्मी के और आज़ाद समाज पार्टी के भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी, माननीय विनय रतन सिंह ने इन लोगों का पूरी जी, जी जान से और पूरी दूसरे लोगों के दिमाग में बैठा दिया कि ये कभी शासन चलाने लायक ही नहीं है। और आज जब भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी को अपने अपने बलबूते पे चुनाव लड़ना पड़ रहा है तो दूसरे लोग ये जानते हैं, युवा आज का जानता है कि दूसरा कोई नेता ही नहीं है जो बीजेपी को जवाब दे सके। केवल और केवल भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी हैं जो अपनी बात को पूरे देश नहीं विदेश तक पहुंचा देते हैं।
ऐसा आप कह रहे हैं या आपका रिपोर्ट कार्ड बोल रहा है जनता को, बताइए मुझे।
देखिए, आप जानते हैं कोई दूसरा नेता नहीं निकल के आया। आज के लोग पढ़े लिखे और समझदार हैं और इतने बुद्धिजीवी भी हैं कि दूसरे आदमी जब सड़क पे निकल के हमारे अधिकारों की बात नहीं कर रहे या हमारे बच्चों के जो शिक्षा की व्यवस्था को फेल किया जा रहा है, हमारी चिकित्सा की बात नहीं हो रही है, हमारे बेरोजगार नौजवान घूम रहे हैं उनकी बात नहीं हो रही है, और भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी पहुंचकर उन युवाओं की, उन बहन बेटियों की आवाज़ उठाने का कार्य कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ मन नहीं बनाएंगे।
चलिए ठीक है, चंद्रशेखर आज़ाद जी का जो संघर्ष रहा है उसको तो कोई भी नकार नहीं सकता है, लेकिन राजनीतिक सपोर्ट उन्हें कितना होगा ये तो हम आपके क्षेत्र में जाएंगे और ग्राउंड पे इसको चेक करेंगे। सर एक बार आप बता दें आपका परिचय।
मेरा नाम अजय कुमार सागर है, मैं आज़ाद समाज पार्टी का मंडल प्रभारी हूँ, अलीगढ़ मंडल।
मंडल प्रभारी हैं आप अलीगढ़ से, यानी कि आप पे भी चार लोगों की जिम्मेवारी है।
जी।
अच्छा, तो आप जो अब तक के लोगों के बीच में गए हैं, पार्टी का जो मैनिफेस्टो है उसके साथ साथ आपने कुछ और भी बातें वहाँ पर रखी होंगी, और जाहिर सी बात है कि आपने भीम आर्मी का जो संघर्ष है उसको लोगों के सामने रखा होगा। लोग कितना समझ पा रहे हैं भीम आर्मी के संघर्ष को?
देखिए देखिए, मैं आपको बात बताना चाहता हूँ कि हम Hathras जिले की तीनों सीटें बहुत बड़े बड़े मार्जिन से जीतने वाले हैं।
अच्छा,
क्यों कि देखिए, कोई भी नेता आपने देखा होगा
क्या क्या वो जो Hathras का जो बूलगढ़ी कांड हुआ वो एक बड़ा मुद्दा बनेगा यहाँ पर?
क्यों नहीं बनेगा? आप देख रहे होंगे कि संघर्ष के मामले में हमारे नेता कहीं पीछे नहीं रहे, उनके संघर्ष को जनता भुला नहीं सकती। सारे जितने भी पार्टियों के लीडर हैं सब चुनाव के बाद बिल में दुबक जाते हैं, लेकिन हमारा नेता हमेशा संघर्ष करता है, रोड पर रहता है और जनता हमें भरपूर सहयोग दे रही है। हम गांव-गांव जा रहे हैं, गांव-गांव हमारे लोगों को सहयोग मिल रहा है, हमारे आज़ाद समाज पार्टी के लोगों को सहयोग मिल रहा है। आज़ाद समाज पार्टी के हमारे उम्मीदवार हैं राधा कृष्ण दिवाकर जी, बहुत बड़े मार्जिन से इस सीट से जीतेंगे।
अच्छा, तो इतना भरोसा है जो आप लोग अपने लोगों के बीच में गए हैं, लेकिन आप सभी लोगों के बीच में गए हैं या फिर एक खास कम्युनिटी के बीच में गए हैं?
जी। जी। नहीं, हम, हमारा जो पूरा जनपद है, हम तो पूरे जनपद में सभी जातियों के बीच में जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
हमें सभी लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है और विशेषकर दिवाकर समाज से हैं। हमें दिवाकर समाज का तो ये मान के चलिए कि हमें हंड्रेड परसेंट मिल रहा है।
एक लाख वोट करीब है, कुछ ऐसा है ऐसी समाज का यहाँ?
हाँ।
सर एक बार आप बता दें, आपका परिचय क्या रहेगा?
मेरा नाम डॉक्टर के के लामा है और मैं जिला प्रभारी आज़ाद समाज पार्टी काशीराम Hathras से हूँ।
Hathras देखते हैं आप पूरा, तो अब एक बार आप भी बता दें कि किस तरह का रिपोर्ट कार्ड है जनता का आपके हिसाब से, आप जो गए हैं।
रिपोर्ट कार्ड जनता का हमें रेस्पॉन्स बहुत ही अच्छा मिल रहा है, क्योंकि उनके बीच में इस समय कोई भी नेता निकल के नहीं आ रहा। आते हैं तो बस केवल चुनावी समय पर निकल के आते हैं और भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी के नेतृत्व में भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी मिलके कार्य कर रही है। हमारा सामाजिक संगठन भीम आर्मी, जिसने समाज में काम करके बहुत ही अच्छी पैठ बना ली है और लोगों का हमें जन समर्थन बहुत ही अच्छा मिल रहा है। इसके साथ ही हम आज़ाद समाज पार्टी जो हमारा राजनीतिक दल है उसको लेके चल रहे हैं, तो लोग हमें जिताने के लिए अग्रसर हैं। और जो बाकी जो प्रत्याशी आ रहे हैं और पार्टियों से, उनकी छवि खराब है। कोई पहले भी ये लोग हुए हैं लेकिन इन्होंने कोई विकास कार्य नहीं करा है, इसलिए अब जनता युवाओं को और नए लोगों को मौका देना चाहती है।
आपका आपका सबका कहने का मतलब कहीं ना कहीं ये हो गया कि इस बार जो Hathras की जनता है वो कहीं ना कहीं एक नया नेता चाहती है और वो चंद्रशेखर को अपना नेता मान चुकी है आप लोगों के रिपोर्ट कार्ड के हिसाब से। चलिए वो हम ज़मीन पे जाएंगे और इसकी हकीकत को भी जो है हम लोग चेक करेंगे कि क्या इसकी ज़मीन हकीकत है। ये जो पांच पिलर हैं मेरे पीछे, इन लोगों से हमने बातचीत की। आज़ाद समाज पार्टी की एक मैन बॉडी हम इनको कह सकते हैं, और जिसमें दो लोग ऐसे भी हैं जिन पर चार जिलों की जिम्मेवारी है। तो ये लोग अपना प्रयास कर रहे हैं, अपने नेता के जो संघर्ष है, जो काम है, उसको लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और कहीं ना कहीं इनके मुताबिक जनता जो है Hathras की, इनको अपने साथ नज़र भी आती है। तीन सीट निकलने तक का दावा वो लोग यहाँ पर कर रहे हैं, लेकिन ये अभी बात देखने वाली होगी कि आगे जा कर के जनता ज़मीन पर इनको कितना महत्व देती है। तो Hathras में हम और ज़मीन हकीकत भी आपको दिखाएंगे। आप लगातार हमारे साथ में बने रहें और लगातार देखते रहें BM News.